अब बारी है मेम्ब्रेन डालने का। देखिए जो मैं मेम्ब्रेन यूज़ करता था वो देखिए कहाँ का है। इसको स्थिर से रख दिया। देखिए मेड इन, ये मेम्ब्रेन जल्दी मिलेगा नहीं, ये क्वालिटी का। देखिए made in USA, General Electric GE water membrane inside. सोचिए इस क्वालिटी का मेम्ब्रेन मिलना मुश्किल है। नतीजा क्या है कि जो मेरे किचन में 2016 में लगा था सर, आज तक इस मेम्ब्रेन को बदलने की आवश्यकता नहीं हुई है। अब मेम्ब्रेन में देखिए दो हिस्सा है, ये एक बड़ा वाशर यहाँ लगा हुआ है, ये बाहर की तरफ रहेगा, और यहाँ दो छोटा वाशर है, ये अंदर जाएगा, ये जाएगा इस तरह से इसके अंदर जाएगा। एक चीज़ ध्यान देने का है कि आपको लगेगा कि ये वाशर अंदर चला गया, मेम्ब्रेन अंदर चला गया, ये होता नहीं है वैसा। यहाँ पे इसको देखिए ऐसे उल्टा करके किसी गद्देदार जगह पे, यहाँ तो मैं गद्देदार जगह है, इसको ऊपर से प्रेस करना है पूरी ताकत से। जब प्रेस करके ठक से हल्का सा लगे कि आपको अंदर में लॉक हो गया है, तब समझिए ये मेम्ब्रेन अंदर असल में गया। उसके बाद यहाँ पे भी वाशर एकदम मस्ट है, ये ब्लैक वाला वाशर। और उसके बाद भी इसको फिर स्पैनर के इस छोटे वाले हिस्से से टाइट करना है, ये जाएगा इसमें लगेगा। बिना स्पैनर से टाइट किए आपको लगेगा टाइट हो गया, लेकिन वो टाइट होगा नहीं। बाद में ड्रॉप ड्रॉप पानी चूना चालू करेगा, कंप्लेन चालू हो जाएगा। ये चीज़। चलिए इसके बाद आगे का प्रोसेस देखेंगे। पहले मैं यहाँ पे मैंने इनलेट को, ये प्री फिल्टर को कंप्लीट कर लिया है, ये कंप्लीट हो गया एकदम फुल टाइट पूरी ताकत से, और अंदर में प्री फिल्टर है। एक पार्ट ये कंप्लीट, एक मेम्ब्रेन डालना है। इसके बाद इस मशीन में सब सेट करेंगे और उसके बाद मशीन को इस टैंक में ऊपर फिट करेंगे। आगे देखेंगे।